ये स्कूटर मात्र 15 पैसे प्रति किलोमीटर में चलेगा, मतलब कि एक रुपए में 7 किलोमीटर ये स्कूटर चलेगा। और इससे भी अच्छी बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि जितना आप एक साल में पेट्रोल का खर्चा करेंगे एक्टिवा और जुपिटर पर, उतने में तो ये भाई स्कूटर ही मिल जाएगा। और इससे भी अच्छी एक बात यह है कि जितने में ओला कंपनी के स्कूटर की बैटरी आती है उससे ये पच्चीस हज़ार रुपये कम में मिलेगा। तो ये है निज कंपनी का x pro premium electric scooter. अब ये प्रीमियम क्या हो क्यों है वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप इसकी इंटरेस्टिंग प्राइस सुन लो। तो ये शुरू होता है, इसकी जो शुरुआती रेंज है वो है 58,000, मतलब अट्ठावन हज़ार से ये शुरू होगा। और जो इसकी लास्ट प्राइस है वो है 62,000। और अगर आप लिथियम बैटरी के साथ लेंगे तो मैं जो नंबर दे रहा हूँ आप वहाँ पर फ़ोन करके पता कर सकते हैं डीलरशिप के लिए या फिर खुद खरीदने के लिए पता कर सकते हैं दोस्तों। अब इसके अलावा मैं इसको ज़रा अनलॉक कर देता हूं। अब सबसे पहले आप मैंने प्रीमियम क्यों कहा है वो आप समझ लें। 12 इंच के एलॉय व्हील, 12 इंच के टायर मिलते हैं, टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है, वो सारी चीज़ें दिखाऊंगा। साथ में एक एक पार्ट इसमें प्रीमियम लगाए गए हैं। और आप साइड से इसका मॉडल और डिजाइन देख रहे हैं, मेहरून कलर में आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा क्योंकि बैक रेस्ट भी लगी हुई है। अब आप फ्रंट से देखेंगे भाई इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को, तो यहाँ पर आपको ट्विन प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल रहे हैं और ट्विन डीआरएल यहाँ भी मिल रही हैं और ट्विन डीआरएल यहाँ पर भी मिल रही हैं। तो मतलब इसमें आपको और ट्विन डिस्क भी मिलती हैं, ये भी कॉम्बिनेशन इसमें है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे प्रोजेक्टर हेडलैम्प के साथ रात में जो इसकी रोशनी है वो बहुत ही ज़बरदस्त मिलती है। और इसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे भाई डायमंड कट एलॉय व्हील इसमें आपको मिल रहे हैं, डायमंड कट एलॉय व्हील, साथ में नब्बे नब्बे बारह का इसमें आपको ट्यूबलेस टायर मिलता है, बारह इंच के पहिए मिलते हैं जिससे स्कूटर चलने में बहुत अच्छा चलेगा। साथ में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है। इधर अगर आप देखेंगे तो भाई डिस्क ब्रेक आपको यहाँ पर मिल जाती है लगभग एक सौ नब्बे एम एम की और नब्बे नब्बे बारह का मैंने आपको टायर बताया। और आप राइट साइड से इस स्कूटर का डिज़ाइन देख सकते हैं जो कि मुझे लगता है कि आपको प्रीमियम लगेगा और इंटरेस्टिंग लगेगा क्योंकि देखने में ये इंटरेस्टिंग है। और इसका कलर भी और आते हैं, जैसे व्हाइट कलर आप चुन सकते हैं। और बाकी अब आप इसको पीछे से एक बार देखें भाई कि पीछे से कैसा लगता है। खास करके ये बैक रेस्ट के साथ काफ़ी अच्छा लगेगा क्योंकि इसमें बैक रेस्ट लगी हुई है। अगर आपके घर में कोई बुजुर्ग हैं तो वो बैठेंगे तो उनको टेक रहेगा, इससे गिरने का या बच्चों के गिरने का खतरा बिल्कुल भी नहीं रहेगा। और इसके अलावा इसमें आपको बल्ब वाली एलईडी बैक एलईडी बैक बल्ब वाली आपको बैकलाइट मिलती है। साथ में आप यहाँ पर पढ़ेंगे जो कि इंटरेस्टिंग है, no licence required, Nij no RTO registration, made in India by Nij automotive. ये बहुत अच्छी बात है। और इधर से अगर आप देखेंगे भाई ट्विन डिस्क आपको मिल रही है, मतलब ब्रेकिंग बहुत ज़बरदस्त मिलने वाली है, हब मोटर मिल रही है क्योंकि आप बासठ हज़ार रुपये में हब मोटर ही आपको मिल सकती है भाई। और यहाँ पर आप देखेंगे ब्लेज, ये ब्लास्टर टायर है और नब्बे नब्बे बारह का भाई ट्यूबलेस टायर मिलता है। इस स्कूटर में ट्विन सस्पेंशन मिल रहे हैं, सारी चीज़ें आपको ट्विन मिल रही हैं और यहाँ पर आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं, बहुत अच्छी बात है। अब आप इसको देखेंगे लेफ्ट साइड से इस स्कूटर को, अब मैंने आपको प्रीमियम क्यों कहा, तो पहली बात तो बैक रेस्ट लगा हुआ है, कलर अच्छा है, स्टिकर आप देखेंगे अच्छे हैं। यहाँ पर अगर आप पीछे जो हब मोटर लगी हुई है भाई, अगर आप इसको देखेंगे ना तो ये भी डायमंड डायमंड कट इसमें दिया हुआ है, जिससे देखने में ये स्कूटर आपको बहुत ज़बरदस्त लगेगा। ट्विन सस्पेंशन है, बहुत ही ज़्यादा शौक जैसे जो गड्ढे होंगे उनको एब्जॉर्ब कर सकता है ये स्कूटर, तो यहाँ से देखने में अच्छा लगता है। और दूसरी चीज़, सबसे अच्छी चीज़, जैसे अगर आप दूर से दिखाओ भाई ज़रा, अगर आप स्कूटर पर बैठते हैं तो आपको ये से हाथ लगाना पड़ता है इसको खोलने के लिए, इसके फुटरेस्ट को, लेकिन नहीं, आप ऐसे करेंगे, दबाएंगे, खुल जाएगा। इसको नज़दीक से आप देखें, इसको आपको ऐसे दब बंद करना है और इसको आप फट से ये खुल जाएगा। और ये दोनों तरफ लगा हुआ है, बहुत अच्छी बात है। इसके अलावा भाई अब आप इसका मीटर देखें, पहले यहाँ पर आप देख लें, एक ग्लव बॉक्स यहाँ पर मिलता है, मोबाइल चार्जिंग की सुविधा यहाँ पर मिल जाती है,
इधर से इधर।
ये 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 इसमें मोबाइल चार्जिंग की सुविधा मिल जाती है। और इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे इसमें कलरफुल फुली डिजिटल मीटर मिलता है। चाबी आप देख लें, ये है, इसमें आपको रिमोट की मिलती है भाई, यहाँ से आप लॉक कर सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं और स्टार्ट कर सकते हैं और इसको ढूंढ सकते हैं पार्किंग में, ये है। अब इसके अलावा यहाँ से मैं इसको लगाऊंगा चाबी को, और यहाँ पर आप देखेंगे भाई कलरफुल डिजिटल मीटर मिलता है, जिसमें आपको बैटरी का इंडिकेटर यहाँ पर मिलेगा। और यहाँ पर जैसे अभी देखिए 538 किलोमीटर ये चला है, इसके बाद आपको ये बताएगा कि कितना ये चार्ज है। यहाँ पर आप देख लें 76% ये अभी चार्ज है ये स्कूटर, और 522 लगभग चला हुआ, वो भी भूल गए मैं। यहाँ पर आपको ये स्पीड बताएगा, यहाँ पर आपको बैटरी का इंडिकेटर है, हजार्ड लाइट की सुविधा यहाँ पर मिल जाती है। ये बटन आप दबाएंगे, यहाँ पर आप देखेंगे दोनों इंडिकेटर ऑन हो चुके हैं। आप फ्रंट से दिखाओ Rahul भाई यहाँ पर। और ये स्कूटर रिवर्स भी चलता है, सबसे अच्छी बात तो ये है भाई। अब यहाँ पर प्रोजेक्टर हेडलैम्प दिखाने दो भाई, ये दिख रहा है बढ़िया, एकदम बढ़िया, high beam low beam high beam low beam, बढ़िया दिख रहा है, ठीक है, आ जाओ भाई। तो यहाँ पर इसमें आपको ये ये मिलता है, और इसके अलावा high beam low beam indicator horn, यहाँ पर आपको हाई बंद करने की, लाइट बंद करने की, यहाँ पर आपको मोड, वहाँ पर दिखाओ ज़रा, यहाँ पर आप मोड को सेट करेंगे, जैसे ये बटन दबाएंगे, ये देखिए अभी तीसरा मोड है, यहाँ पर ये तीसरा है, और यहाँ पर ये दूसरा है, और यहाँ पर ये पहला मोड इसमें लग चुका है। तो भाई इसमें आप मोड भी चेंज कर सकते हैं, सबसे अच्छी बात यह है। और रिवर्स भी ये स्कूटर चलता है, दूर करो भाई ज़रा कैमरा, मैं दिखाता हूँ।
वैसे पहिया घुमा के दिखा दो।
हाँ हाँ यार, ये तो कभी कभी बहुत अच्छी बात करते हो Rahul भाई, कभी कभी तुम्हारे दिमाग की तो भाई
वैसे पहिया घुमा के दिखा दो। हाँ थोड़ा सा थोड़ा सा वो हैंडल इधर करो।
किधर।
अरे इधर करो रिवर्स वाला दिखे ना।
हाँ हाँ ये ये देखिए, ये बटन घूम रहा है, दिख रहा है, और अभी अभी फिर से ऐसे करूँ तो
हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। नहीं नहीं तब तो सीधा चलेगा ना।
ठीक है, और यहाँ से ऐसे दबाएंगे,
पहले ब्रेक लगाओ।
उसको दबा के रखो फिर एक्सीलेटर दो। हाँ चलने लगा।
ठीक है, तो ठीक है। अब ये कुल मिला के ये स्कूटर भाई रिवर्स भी चलता है, तो 58,000 62,000 में आप इसको मतलब रिवर्स चार्जिंग भी कर सकते हैं। लेकिन रुकिए रुकिए, मैं आपको दिखाता हूँ इसका सीट का स्पेस आप देखो। यहाँ पर सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ तो इसकी ट्रांसपेरेंट एमसीबी दी गई है, जिसको आप यहाँ से बंद कर देंगे। अगर आपको कहीं पर जाना है इसको बंद कर देंगे तो स्कूटर उतना का उतना ही चार्ज रहेगा। ये बहुत अच्छी बात है। और ये ट्रांसपेरेंट है, कितना ज़बरदस्त लग रहा है। और एक चाबी इसमें और रिमोट यहाँ पर रखा हुआ है। साथ में आप देखेंगे ये है निज का निज, और ये देखिए लीड एसिड चार्जर है ये। और इसके अलावा सब कुछ वारंटी वारंटी सब मिल जाती है। यहाँ पर देख लें, ये है चार्जर। और अब इसको बंद करते हैं। बूट स्पेस आपने ये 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 देखिए सर्टिफिकेट टू व्हीलर्स इट में कॉन्करन और ये सब चीज़ें इसमें आप इस, इसमें पढ़ सकते हैं। ये पढ़ लें आप लोग। अब इसमें टूल किट भी मिल जाती है, बहुत अच्छी बात है भाई। और इसको बंद कर देते हैं। अब इसके काम की बात करते हैं कि ये स्कूटर कितना चलेगा। तो देखिए अगर आप इसको 62,000 में लेंगे, जो अभी आपके सामने खड़ा हुआ छः बैटरी के साथ, तो इको मोड में अगर आप चलाएंगे तो 80 चल सकता है ये इको मोड में। और बाकी मैंने भी चलाकर देखा है, लगभग 70 75 80 तक ये मैंने इको मोड में चलाया है। और अगर आपका वजन 50 से 60 के बीच में है तो भाई 80 प्लस हो सकता है, लेकिन मैं उसकी कोई गारंटी नहीं दे रहा हूँ, लेकिन आप 80 मानकर चलें कि इको मोड में चलेगा। और उससे भी अच्छी बात भाई, 12 इंच के अलॉय व्हील हैं। जैसे नॉर्मल 10 इंच के अलॉय व्हील पे आपको स्कूटर छोटा लगता है, भगाने में आपको डर लगता है। और इसके अलावा भाई इसमें आपको जैसे कि रेंज भी बढ़िया मिल जाती है, 62,000 में मिलेगा। नीचे मोबाइल नंबर है, आप फ़ोन करके पता कर सकते हैं। साथ में आपको twin projector headlamp, twin DRL और इसके अलावा ट्विन डिस्क ब्रेक आपको मिल रही है, ट्विन सस्पेंशन मिल रहे हैं सब, और ट्विन इसकी की भी मिल रही है। तो इतने कम में ये इलेक्ट्रिक स्कूटर आ रहा है। और सबसे अच्छी बात भाई, इसमें आपको फुली डिजिटल मीटर मिल रहा है, जिससे कि देखने में जैसे कलरफुल है तो जब आप रात में चलाएंगे तो आपको बहुत प्यारा लगेगा जब आप चलाकर इसको देखेंगे तो भाई दो। तो मेरे हिसाब से जैसे फुटरेस्ट से लेकर और चार्जर से लेकर, और हाँ भाई मैंने आपको वारंटी नहीं बताई, देखिए एक साल की आपको वारंटी मिलेगी लीड एसिड बैटरी पर, फुल वारंटी मिलेगी। और अगर आप इसको जैसे लिथियम आयन बैटरी के साथ लेते हैं तो तीन साल की आपको वारंटी मिल जाएगी। और अगर आप लिथियम आयन बैटरी के साथ इसको लेते हैं तो ये चार्ज होगा मात्र तीन से चार घंटे में। और अगर आप लीड एसिड पे बैटरी पे लेते हैं तो लगभग ये छः से आठ घंटे में, छः से सात घंटे में ये स्कूटर आराम से चार्ज होएगा। और आपको पता होना चाहिए कि जब आप स्कूटर चलाते हैं तो पूरा ख़त्म करके तो नहीं चलाते हैं ना। तुम जैसे आपने चालीस चलाया तो चालीस का बचा हुआ बैटरी तो आपको एक दो घंटे में वो मुश्किल से मुश्किल चार्ज कर देगा। और लीड एसिड पे लेंगे तो 80 प्लस भी इसकी जो रेंज है वो 80 प्लस भी हो सकती है। तो भाई यहाँ पर 62,000 में एक गजब का प्रीमियम डिज़ाइन इस स्कूटर में आपको मिल रहा है। साथ में आप देखेंगे 200 mm इसकी भाई ग्राउंड क्लियरेंस है, किसी भी गड्ढों में ये जा सकता है और आपको बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और देखिए सात सौ पंचानवे एम एम लगभग इसकी सीट हाइट है और मेरे पैर एकदम अच्छी तरीके से पहुंच रहे हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रही है। और इसके अलावा जैसे यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर हैंडल बार इंड को दिया गया है, थोड़ा सा प्रीमियम दिया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे इसके हैंडल ये ग्रिप ग्रिप उरिप बहुत गजब के दिए गए हैं। साइड व्यू मिरर, इसमें सारी चीज़ें आपको लगी हुई मिलेंगी। बस नीचे हुए नंबरों पर आप फ़ोन करके संपर्क कर सकते हैं निज कंपनी वालों से भाई। और बाकी आप लोग बताएं कि भाई ये ये इलेक्ट्रिक स्कूटर आपको कैसा लगा। तो स्कूटर आपको कैसा लगा आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और नीचे नंबर है आप फ़ोन करके पता कर सकते हैं। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए, हमारे इस चैनल पर आने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।